Hi guys, this is devang maheshwari this side from equialpha.com और इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे कि क्या होगा आगे Nifty में। Will Nifty crash या ये सिर्फ एक छोटा सा करेक्शन रहेगा, और the third case can be will Nifty go into a long consolidation जहां पे एक प्राइसेस ना बहुत ज्यादा ऊपर जाएगी ना नीचे जाएगी, एक रेंज बाउंड मैनर में ट्रेड करती रहेगी और टाइम के साथ साथ स्टॉक्स जो है, जो मार्केट ओवरऑल जो है वो अपने वैल्यूएशंस पे रिवर्ट करेगा। So without wasting any time, let us go and see upon what will happen with the markets right now. Before starting, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकॉन भी प्रेस करिएगा जिससे कि कोई भी ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो आपसे मिस ना हो। चलिए let's start now. For understanding कि Nifty में आगे क्या होगा, we will use technical analysis and we'll use one indicator which is called as RSI, which is relative strength index. हम इसमें अब क्या करने वाले हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। We are trying to find a relationship between RSI and monthly chart of the markets, monthly chart of Nifty, and देखते हैं कि क्या होता है कि RSI levels पे मार्केट के साथ ओवरऑल history में लास्ट 20-25 साल में कैसा इन दोनों का रिलेशन रहा है, क्या उससे कुछ चीज बेनिफिट निकलती है और निकलती है तो उसे कैसे आप यूज कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो के रिटर्न्स को मैक्सिमाइज करने के लिए। सो, अभी ये जो आपके सामने स्क्रीन पर है यह Nifty का Monthly Chart, नीचे जो है वो RSI 14 है। अब मैं यहाँ पे सबसे पहले तो एक RSI की लिमिट सेट कर देता हूँ और जैसे जैसे हम वीडियो में प्रोग्रेस करेंगे आपको ये साथ में समझ में आएगा कि मैंने ये लिमिट क्यों सेट करी। अभी मैं एक लिमिट सेट कर रहा हूँ RSI पे जो कि है 80 लेवल्स की, और please note that we are doing all the things on a monthly chart and not on daily or weekly. So now let us see, जब भी इस RSI जो है इस रेड लाइन के आसपास आता है which is RSI 80 levels, क्या होता है मार्केट में हिस्टोरिकली क्या होता रहा है। तो सबसे पहले ये जो रहा ये यहाँ पे फर्स्ट जो है वो टच रहा अराउंड फरवरी 1992 पे, एंड if you will see उसके बाद ये एक्सटेंड भी हुआ आगे, अगले वीक में अगले मंथ में काफी अच्छे रिटर्न्स भी आए, बट उतनी ही तेज स्पीड से ये करेक्ट भी हो गया। अगर हम टॉप से देखें यहाँ पे तो ओवरऑल जो करेक्शन रहा वो रहा 53% का। नेक्स्ट टाइम जब ये 80 पे टच करा जो कि इधर था, let us see what happened after it. So this is like 80 levels. Then if you are viewing you can see that उसके अगले 3-4 महीने में कैसा ओवरऑल रहा। 80 80 के ऊपर 82 83 पे markets are a bit of extended, जो कि हमें इससे समझ में आता है। यहाँ से फिर से एक 36% का करेक्शन आया। अब ऐसा नहीं है कि अगर ये 80 टच करता नहीं है तो उसके पहले करेक्शन नहीं आ सकता है। इसके बीच में कुछ ऐसी ओवरऑल भी एरियाज रहे हैं जहाँ पे बहुत करेक्शन है, जैसे कि ये RSI on monthly was just 71 और यहाँ से एक अच्छा करेक्शन आया ओवरऑल 55% का ओवरऑल करेक्शन आया है और काफी लंबा करेक्शन चला फेब 2000 से लेके सितंबर 2001, यानी कि ऑलमोस्ट 2 इयर्स का ये करेक्शन चला जिसमें 55% का करेक्शन आया। सो, ऐसा नहीं है कि अगर RSI 80 क्रॉस 80 टच नहीं करता तो वहां से करेक्ट ही नहीं हो सकता है, बट अगर 80 टच करता है तो क्या हो सकता है वो हम अभी डिस्कस करते हैं, क्योंकि करंट स्टैटिस्टिक्स अगर हम देखें तो RSI का जो लेवल है वो अराउंड 78-80 ही है। So at current facts let us discuss what will happen and what can happen further. अगर आप यहाँ देख रहे हैं तो यहाँ पे फिर RSI जो है वो 80 क्रॉस करा है, and if you look what happened after that, तो यहाँ पे एक अराउंड 30% का ओवरऑल करेक्शन है जो सिर्फ 2 महीने में ही आया, 2 से 3 महीने के अंदर आया है। Then if you see again what happened here, it again touched around 80 here, and if you will see, let me zoom it more, and अगर आप इसको ध्यान से देख रहे हैं तो आपको दिखेगा कि यहाँ से फिर एक अच्छा करेक्शन इस next to next month around 8% का आया। अगर हम देखें टॉप से कितना करेक्शन आया, सो अराउंड 15% का ओवरऑल करेक्शन इधर रहा। This was around December 2006। So overall 4 बार तो ये है कि जब भी यहाँ पे टच करा है अभी तक में एक अच्छा करेक्शन आया है, कभी 50% का, कभी 25% का, कभी 15% का, एंड कभी ये correction overall. This was in September 2007. Okay, so in September 2007 it again crossed up 80 levels, and look उसके बाद थोड़ा टाइम और एक्सटेंड हुआ, नेक्स्ट मंथ में एक अच्छा 17% रिटर्न रहा, but see how quickly then it gave back everything that was made in last 2 years. And यहाँ से जो करेक्शन आया वो अराउंड चला 64% का, यानी कि एक बार ये 80 क्रॉस करता है तो ये ऑलरेडी एक्सटेंशन जोन में चले जाता है, एंड उसके बाद मार्केट्स में रहना काफी डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि जो करेक्शन है उस टॉप से वो कभी भी चालू हो सकता है। ओके, इनफैक्ट यहाँ पे देखिए तो एक महीने बाद स्टार्ट हुआ है, यहाँ पे देखिए तो एक महीने का बीच में भी गैप मिला है, बट एक दो महीने तीन महीने के अंदर आपको करेक्शन मार्केट्स में दिख ही जाता है। ये हमने पिछली 5 बार अभी तक देख चुके हैं। तो this was first, second, third, fourth, fifth. Now let us go and see the sixth time. This was like November 2014, and let us see what happened at that point of time. So at here around in October 2014, it crossed up RSI 80. Okay, and if you'll see उसके बाद मार्केट 3-4 महीने अच्छा चला, but then it was somewhere near the top, and then we started a correction of around 25%, and this correction lasted for around Feb 2015 to Feb 2016 है कि एक साल का ये करेक्शन चला है। तो यहाँ पे एक चीज और हमें समझ में आती है कि जो करेक्शन है फिर वो कम से कम 3 महीने 4 महीने तो चलता ही चलता है। अब, अब नेक्स्ट बॉटम बनाने में 3-4 महीने एट द मिनिमम लग ही जाते हैं, उससे ज्यादा के भी इंस्टेंसेस हमने इसमें नोट करे, but 3-4 month is minimum.
Let us see what happened after that. अगर हम यहाँ पे देखें तो एक वापस से आरएसआई थोड़ा पीछे आया एंड अगेन यहाँ पे अराउंड 78 79 लेवल्स तक पहुंचा and this was again a warning sign that it is again extended, and after this we had a 25% correction. Let us move further and see what happened after it. So here everything is okay, everything is okay, okay, okay. Here also it's okay, but here if you'll see, we touched RSI 80. Okay, here in this month, this was September 2021, and इस महीने में RSI 80 level हमने टच कर दिया। And if you can see here, आपको यहाँ पे एक प्राइस में वीकनेस ओवरऑल इंडेक्स में दिख रहा है, क्योंकि ये अगर आप देख रहे हैं तो this is like a gravestone doji, जहां पे एक पूरा जो रन था मार्केट ने जो इस मंथ में रन दिया था वो फुल्ली रिवर्ट कर दिया इस कैंडल में। सो, यहाँ पे आपका आरएसआई 80 भी हो रहा है, साथ में आपको एक ग्रेवस्टोन डोजी भी you can see upon, and these two things are telling you that overall market is extended. Okay, and अब इसके बाद क्या हो सकता है, we have seen here in the past in almost all of the times market ने एक अच्छा करेक्शन तो यहां से दिया है। ओके, 15 से 20% is the minimum that market have corrected after touching RSI 80, and that happened in the next 3-4 months at the minimum. Okay, 3-4 महीने में आपको या तो बहुत अच्छा करेक्शन हो जाएगा या एक ओवरऑल डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाएगी। That is, this is what till now we have discussed about. So अब यहाँ पे अगर 25% करेक्शन होता है, 20% भी अगर हम लेते हैं, then this would be like around a level of 15,800 levels. And अगर आप चार्ट पे देख रहे हैं तो यहाँ पे एक अच्छा सपोर्ट भी है जो ओवरऑल 15,800 लेवल्स पे यहाँ पे हमको मिलता है, अराउंड इस जोन में हमको मिलता है, this area and this area. So this is a good support zone also, and on the basis of the facts that happened in history, around 18-20% का करेक्शन तो Nifty में आता ही है नेक्स्ट 4-5 मंथ्स। ओके, सो अगर हम इस लॉजिक के साथ जाए तो हमको नेक्स्ट लेवल जो Nifty पे दिख सकता है वो पंद्रह आठ, वो 14,800 और 15,000 के आसपास का लेवल्स मार्केट में आ सकता है। अब मैं आपको एक और चीज बताता हूँ इस लेवल्स के अराउंड कि क्यों मैक्सिमम लोग यहाँ पे वेल्थ डिस्ट्रॉय करते हैं मार्केट्स में, क्योंकि it is a fact that only 5 to 8% of the people make wealth, whether it is long term और whether it is short term. Statistics तो यही कहते हैं हिस्टोरिकली। प्रॉब्लम ये होता है कि जो मेजोरिटी इन्वेस्टर्स होते हैं वो चार्ट्स देखते नहीं है। अगर आप long term इन्वेस्टर्स हैं तो आप कभी चार्ट देखेंगे नहीं, एंड इनफैक्ट कभी-कभी आपको ये सब चीजें लगती है कि these are meaningless things. अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर है तो आप ओवरऑल मार्केट की वाइडर ट्रेंड्स नहीं देखते कि ओवरऑल वाइडर मार्केट्स में क्या चल रहा है। तो अगर आप इन्वेस्टर है तो आपको इन की लेवल्स जो कि आरएसआई 80 लेवल्स है, अगर आप सिर्फ इसको भी यूज करेंगे तो आपको एक बहुत अच्छा एंट्री पॉइंट भी मिलेगा और मार्केट से एग्जिट होने का पॉइंट भी मिलता है। क्योंकि अगर आप देख रहे हैं हिस्टोरिकली जब भी आपका ये RSI level 40 42 के आसपास आया है, I will draw one more line up here. जब भी आपको अराउंड 40 लेवल के आसपास मिला है तो market has bottomed out. Okay, if you can see here market has bottomed out. If you can see here the market has bottomed out. If you can see here the market has bottomed out and given a rally. अगर आप यहाँ पे भी देखेंगे फरवरी 2016 तो मार्केट हैज बॉटम्ड आउट। अगर आप इधर भी देखेंगे तो मार्केट ने एक बॉटम उसके आसपास बना ही लिया था अराउंड 38-40 के जोन में। So the best time to enter in equity market is not here. जब आप देख रहे हैं कि ओवरऑल आरएसआई 75, 77, 78 पहुंच गया है, तब आपको बहुत एग्रेसिव नहीं होना चाहिए। In fact you should start looking for things कि आप किस तरीके से ओवरऑल थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बुक कर दे हर स्टॉक में। एंड जब आप इस बॉटम पे है then it is the time to be aggressive, क्योंकि मार्केट में ओवरऑल एक अच्छा करेक्शन आ गया है। जिस तरीके से ऊपर की साइड पे आरएसआई ने आपको बताया कि थिंग्स आर एक्सटेंडेड, उसी तरीके से आप इसका रिवर्स डाउन साइड की साइड यूज कर सकते हैं that things are too much extended also on the down side and एक अप ट्रेंड आना यहाँ से बहुत लॉजिकल है और रीजनेबल हो सकता है। सेम चीज if you do on mid caps and small caps, मैं वो भी आपको करके बता देता हूँ। So same things you can see on mid caps and small caps. जब भी ये 80 लेवल के आसपास आया है तो यहाँ से हमको एक अच्छा करेक्शन मिला ही मिला है। Let it be this. So if I'll draw a vertical line up here, you will see कि next month में market top लग गया and we had a good correction of from the top, it was around 28 percentage. Next, let us look here. We had a mini correction of around 15 percentage. Next, it was here and we had a correction of 37 percentage. Next, अगर आप इधर देख रहे हैं तो आपको अगेन यही चीज दिखेगी कि नेक्स्ट तीन महीने market again went up good, but then came good correction up here. And 80 level 70, uh, 79, 80 अगर उसके भी और आगे चले जाता है तो then it becomes more and more risky, क्योंकि अब वो और ज्यादा एक्सटेंड हो गया है। एंड इसी तरीके से अगर आप करेंटली देखेंगे तो ये 83 पर है एंड इन 83 आप देखिए that in historically 83 last time it touched was around this 2007 में ये लेवल टच करा था आरएसआई ने, उसके बाद से ये उसके नीचे गया है, थोड़ा थोड़ा करेक्शन आते गया है। एंड अगर आप ये रैली भी देख रहे हैं तो this has been a complete overall vertical rally जो कि सिंगल साइड आई है। सो अब यहाँ से क्या हो सकता है, again the same thing is 15 to 20% and it can go up to 20% also overall correction. Almost हर बार इस आरएसआई जोन से आपको एक करेक्शन मिलेगा या आपको एक कंसोलिडेशन मिलेगा। जैसे कि इस बार इधर हमको एक करेक्शन तो नहीं मिला ओवरऑल, बट मार्केट एक बहुत ही नैरो रेंज में चला गया, जहां पे आपको ना तो ऊपर की ट्रेंड मिली ना आपको नीचे की ट्रेंड मिली, इतने जोन में पर्टिकुलरली मार्केट है वो मूव करता रहा। ओके, एंड यहाँ पे आरएसआई का आप देखेंगे तो एक ओवरऑल करेक्शन होता गया from 80 levels here it touched around 49 और इतना कुछ खास बहुत ज्यादा करेक्शन नहीं रहा। टॉप से ये 18-20% करा, बट काफी टाइम लगा इस करेक्शन को होने में, ऑलमोस्ट 8-9 मंथ लगा। सो, अगर हम इसको कंक्लूड करें that what will happen now, तो एक चीज तो फॉर श्योर है that currently markets are overstretched and यहाँ पे एक आरएसआई कूल ऑफ होना बहुत बहुत जरूरी है। एंड जरूरी क्या, वो तो होगा ही, जो कि हमको हिस्ट्री से समझ आ रहा है। स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स पे फोकस करना चाहिए जहाँ पे वैल्यूएशन अभी भी रीजनेबल है, जहाँ पे ग्रोथ भी आ रही है, ओवरऑल मार्जिन भी है, जहाँ पे इतने कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुए। That can be one of the area जहाँ पे आप अभी भी वेल्थ कमा सकते हैं। सो, मुझे कमेंट में जरूर बताना कि आपको ये एनालिसिस कैसा लगा है और क्या सोचते हैं आप इस एनालिसिस के बारे में, क्या मार्केट में क्रैश आएगा या एक छोटा सा करेक्शन के बाद मार्केट अभी फर्दर आगे जाएगा। आपके कमेंट्स क्या है वो भी जानना बहुत जरूरी है इस केस में, तो आपसे कमेंट में भी बात होगी। अगर आपको एनालिसिस अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिए और मैक्सिमम लोगों तक पहुंचा, जिससे कि वो एक informative decision based on logics ले सके। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। See you, good bye, thank you for watching.